नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज पार्ट नंबर है 23। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे B.A Hindi मॉडल क्वेश्चन के बारे में। आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले वो सारे B.A first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और साथ साथ में आप इंडिया के किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्र हों, सभी के लिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका सब्जेक्ट हिंदी है तो हिंदी ऐसा सब्जेक्ट है जो B.A first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए कंपलसरी ही होता है, आप सभी को मालूम है। और ये सारे क्वेश्चन आज के इस वीडियो में जो इंक्लूडेड है, ये पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हो चुके हैं। वो सारे क्वेश्चन आने वाले आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल करने वा-, हेल्प करने वाले हैं, जो इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो बिना देरी किए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को अगर आप ध्यान से समझते हैं, एक एक क्वेश्चन समझ के जाते हैं सारे क्वेश्चन आप, तो गारंटी के साथ मैं कह सकता हूँ कि आने वाले एग्जाम में आपको इस वीडियो से काफ़ी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो आने वाला एग्जाम है उसमें, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आज की इस सीरीज में जो है वो मैं आपको बता देता हूँ। आज की इस वीडियो में दो तीन लेखक या फिर आप कह सकते हैं कभी उनसे रिलेटेड क्वेश्चन इंक्लूडेड है, तो ध्यान से समझिएगा ये क्वेश्चन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन इंक्लूड है आज की इस वीडियो में जो कि है कि राहुल सांकृत्यायन का जन्म कब हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी को मालूम है राहुल सांकृत्यायन के बारे में। तो अक्सर आप लोगों को इसी तरह एग्जाम में मिलेंगे फर्स्ट ईयर में, तो आप सभी को मालूम है कि सारे क्वेश्चन ओएमआर सीट यानी कि मल्टीपल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही आते हैं। मैक्सिमम यूनिवर्सिटी में कुछ ऐसी यूनिवर्सिटी हैं जहां पर सारे क्वेश्चन मल्टीपल नहीं आते हैं। बहुत सारे छात्र कमेंट करते हैं कि सर हमारे यहाँ रिटर्न ही होता है फर्स्ट ईयर में भी, लेकिन मैंने जहां तक, अ, देखा है मैक्सिमम यूनिवर्सिटी में वो जो क्वेश्चन पेपर आ रहा है इस समय, यानी कि पिछले तीन चार सालों से, वो मल्टीपल यानी कि ऑब्जेक्टिव बेस, यानी सारे इसी तरह के क्वेश्चन रहते हैं। एक क्वेश्चन रहता है, चार ऑप्शन रहते हैं, जो सही रहता है उसे आप लोगों को ओएमआर सीट में गोला करना है या फिर कर, फिल करना होता है, ठीक है, ओएमआर सीट में। तो ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं। फिलहाल अगर आपकी यूनिवर्सिटी में नहीं आ रहे तब भी कुछ ना क्वेश्चन दस पंद्रह क्वेश्चन तो पूछे ही जाते हैं, ऑब्जेक्टिव आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे उन्नीस सौ पाँच, अट्ठारह सौ अस्सी, अट्ठारह सौ तिरानवे, उन्नीस सौ आठ। तो राहुल सांकृत्यायन का जो जन्म हुआ था वो हुआ था अट्ठारह सौ तिरानवे ईस्वी में, इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर। ओके, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में किसने राष्ट्रीयता की मौज का तकाजा हिंदी भाषा को माना? ऑप्शन है पंत अज्ञेय, राहुल सांकृत्यायन और डी नंबर है केशवदास। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा, बिना देरी के मैं आपको बता दूं, सी नंबर हो जाएगा राहुल सांकृत्यायन, ठीक है, सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये सब सारे क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने जो डाले हैं, इनका आंसर, क्वेश्चन और आंसर दोनों आप लोगों को पीडीएफ में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो टेलीग्राम का चैनल है उस पर मैं डाल दूंगा, तो आप लोग ये पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, क्वेश्चन आंसर दोनों इसमें मिल जाएंगे, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी आप लोग वीडियो देखने के बाद टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राहुल संस्कृत्यायन का जन्म कहाँ हुआ था? अभी ऊपर क्वेश्चन था कि जन्म इनका किस सन में हुआ था, तो अब क्वेश्चन आ रहा कहाँ हुआ था। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे गाजीपुर, फैजाबाद, आजमगढ़, बनारस। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा राहुल संस्कृत्यायन का जो जन्म हुआ था वो आजमगढ़ में हुआ था, राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा कि राहुल संस्कृत्यायन किस वाद के हामी बने? नंबर एक साम्यवाद, प्रगतिवाद, नकेनवाद, डी नंबर प्रयोगवाद। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा राहुल संस्कृत्यायन जो हुए थे वो साम साम्यवाद के हामी बने थे, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से आप लोग एक क्वेश्चन समझिएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि भोर का तारा एकांकी किसकी है? नंबर एक Nirala, B number Jagdish Mathur, C number Mohan Rakesh, D number Pant. तो भोर का तारा एकांकी जो है वो है जगदीश माथुर की, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर। दोस्तों इस वीडियो में पहला जो लेखक या कवि है वो राहुल संस्कृत्यायन है और दूसरे जो है जगदीश माथुर है। इन दोनों से रिलेटेड इस वीडियो में क्वेश्चन है, क्योंकि थोड़े थोड़े क्वेश्चन आते हैं, तो आप लोगों के इस वीडियो से पाँच छः नंबर के जो जगदीश माथुर और राहुल संस्कृत्यायन से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, राइट आंसर बी हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि लहरों के राजहंस किसका नाटक है? नंबर एक भुवनेश्वर का, मोहन उदयशंकर भट्ट का, मोहन राकेश का, रामदेवी वर्मा का। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा लहरों के राजहंस नाटक है मोहन राकेश का, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, मोहन राकेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोहन राकेश के अधूरे नाटक पैर तले की जमीन को किसने पूरा किया? नंबर एक जयशंकर प्रसाद ने, गुलाब राय ने, कमलेश्वर ने, अज्ञेय ने। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा कमलेश्वर। ठीक है, राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा सी नंबर कमलेश्वर। दोस्तों क्योंकि थोड़े थोड़े क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि कमलेश्वर हो गए, मोहन राकेश हो गए और राहुल संस्कृत्यायन हो गए और अभी ये माथुर जी के बारे में बताया, तो ये सारे क्वेश्चन मैंने मिक्स कर दिए हैं एक ही में। ठीक है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। अगला क्वेश्चन है कि जगदीश चंद्र माथुर का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन मिल जाएंगे 1917 और 1915, 1900, 1920। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा जगदीश चंद्र माथुर का जन्म हुआ था 1917 में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है कि जगदीश चंद्र माथुर किस राज्य के छीवा शिक्षा सचिव थे? सॉरी, शिक्षा सचिव थे। ऑप्शन मिल जाएगा बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात। कुछ वर्ड मिस हो जाते हैं टाइप करने में, तो आप लोग समझ लीजिएगा, जैसे कि शिक्षा पर यहाँ पर ये वाला होना चाहिए था। ठीक है, ओके, तो ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएगा बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात। तो क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा जगदीश चंद्र माथुर जी बिहार राज्य के शिक्षा सचिव थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आ भी चुका है, ध्यान में रखिएगा, ए नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन लिखा है कि भोर का तारा एकांकी का रचना काल क्या है, यानी कि भोर का तारा एक एकांकी है जिसकी रचना किस सन में की गई थी। तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे 1945, 1925, 1950 और लास्ट ऑप्शन है 1960। तो भोर का तारा जो एकांकी है वो सन 1960 ईस्वी में रची गई थी, यानी कि इसकी रचना हुई थी। इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है डी नंबर। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि मोहन सॉरी मेरी बांसुरी 1936 के एकांकीकार कौन है? नंबर एक मोहन राकेश, जगदीश चंद्र माथुर, सी नंबर प्रसाद और डी नंबर निराला। मेरी बांसुरी 1936 के एकांकीकार कौन है? ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन पे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जगदीश चंद्र माथुर। मेरी बांसुरी 1936 के एकांकीकार जो हैं वो आपके श्री जगदीश चंद्र माथुर जी हैं, बी नंबर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जगदीश चंद्र माथुर का जन्म कहाँ हुआ था? नंबर एक बहराइच में, खुर्जा में, बाराबंकी में, सुल्तानपुर में। तो जगदीश चंद्र माथुर का जो जन्म हुआ था वो हो जाए हुआ था खुर्जा में, ठीक है, खुर्जा में, इसलिए राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है कि भा, भारत सरकार के किस मंत्रालय के तहत माथुर जी संयुक्त सचिव रहे? गृह, वाणिज्य, कृषि, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा भारत सरकार के कृषि मंत्रालय के तहत माथुर जी संयुक्त सचिव रहे थे। राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से लहरों के राजहंस का रचना काल क्या है, यानी कि लहरों की जो राजहंस रचना है वो किस सन में रची गई थी या फिर उसका रचना काल क्या है। ऐसे भी क्वेश्चन हो सकते हैं, तो कंफ्यूज मत होइएगा। ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएगा उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ पैंतीस। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में लहरों के राजहंस का रचना काल यानी कि रचना हुई थी, सी नंबर। बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आषाढ़ का एक दिन नाटक किस केंद्र में रखकर लिखा गया है या लिखा गया था, क्योंकि अब है नहीं तो था कहा जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन एग्जाम में आपके क्वेश्चन पेपर में ऐसे भी हो सकते हैं, है आ जाए तो कंफ्यूज मत होइएगा आप लोग। ठीक है, नंबर एक है कालिदास, बी नंबर विलोम, सी नंबर मातुल, सी नंबर और डी नंबर है दंतुल। तो आषाढ़ का एक दिन नाटक जो है वो कालिदास केंद्र में रखकर लिखा गया था, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से हूँ किसकी कृति है? देखो दोस्तों, हूँ एक हूँ कृति है, रचना है, जो कि इन जो कवि हैं या फिर लेखक हैं इनमें से किसकी है? बिहारी की है, रामविलास शर्मा की है, गे की है, मोहन राकेश की है। तो जो हूँ कृति है वो मोहन राकेश की है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आषाढ़ का दिन रचना वर्ष क्या है, यानी कि आषाढ़ का दिन जो रचना है वो किस सन में रची गई थी या इस किस सन में इसकी रचना हुई थी? ऑप्शन आपको मिली जा रहे हैं उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ सोलह, उन्नीस सौ साठ। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ अट्ठावन में आषाढ़ का दिन का जो रचना है वो रचना वर्ष है, ठीक है, राइट आंसर बी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि राहुल जी का निधन कब हुआ था या राहुल जी यानी कि राहुल संस्कृत्यायन का जो देहांत कब हुआ था? ऑप्शन मिल जाएंगे उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ साठ। तो राहुल संस्कृत्यायन का जो निधन हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ तिरसठ में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि जगदीश चंद्र माथुर का निधन कब हुआ था? ऑप्शन मिल जाएंगे उन्नीस सौ पिचासी, उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ अस्सी और लास्ट ऑप्शन है उन्नीस सौ अठहत्तर। तो जगदीश चंद्र माथुर का जो निधन है या फिर देहांत है वो उन्नीस सौ सन उन्नीस सौ कितने में हुआ था? ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का राइट राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ अठहत्तर, डी नंबर, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। चलिए बढ़ते हैं हम अब अगले अगले क्वेश्चन की ओर। अगले अगला क्वेश्चन कह रहा है कि हूँ कृति की कौन सी विधा है? अभी आपने ऊपर क्वेश्चन पढ़ा था कि हूँ किस लेखक या किस कवि की कृति है, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन आ रहा है कि हूँ जो कृति है वो कौन सी विधा की है? ध्वनि नाटक, गीत नाटक और थर्ड ऑप्शन है यानी कि सी नंबर लिखा है काव्यात्मक और डी नंबर है बीज नाटक। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हूँ जो है वो बीज नाटक विधा की रचना है या कृति है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। तो दोस्तों फाइनली जो कि पिछले कई सालों में रिपीट हुआ जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे इन तीन चार कवियों के, वो इस वीडियो मैंने इंक्लूड किए थे, आपके एग्जाम में आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं। तो I hope आप लोगों को सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, अगर किसी सब्जेक्ट का मॉडल क्वेश्चन पेपर चाहिए तो कमेंट करके बेशक बताइएगा। और इन सभी क्वेश्चन का जो पीडीएफ है आंसर सहित आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, तो जल्दी से जल्दी आप लोग ज्वाइन करिए। और चैनल पे यार पहली बार तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। इस चैनल पे आपको daily model question paper B A, B S C, B com सभी छात्रों के लिए कोशिश मैं करता हूँ कि प्रोवाइड करूँ और जल्द से जल्द मैं सभी के लिए क्वेश्चन पेपर यानी कि क्वेश्चन आंसर जो इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए वो आप तक प्रोवाइड करता रहूँगा, ठीक है। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।